कि den टॉु टू इट को डास चलिए सक लिए इम्पेरिटिब सेंटेंस्ट वाले हैं गाई जाज्ञ तो सब से पहले देख ले देख लेकि जो इंप्रेटिब जान होते हैं वो कौन से होते हैं don't never always बर्व की फर्स्ट फॉर्म please kindly से start होने वाले sentence से start होने वाले sentence को imperative sentence कहते हैं कहते हैं गाइज अगर इसकी full imperative sentence की फुल वीडियो देखनी है तो आई बटन पर मिल जाएगी तो चलिए अभी start करते हैं इसके passive तो देखिए इसके passive देख लेते हैं सबसे पहले don't tell a lie गाइज इसका passive बनेगा let से let सबसे पहले आएगा guys let फिर आएगा a lie object इसमें guys helping verb जो लगेगी वो लगेगी be helping verb guys लगेगी इसमें be लेकिन इसमें आगे देखते हैं कि क्या है इसमें आगे do not है do not है तो do तो हट जाएगा guys not रह जाएगा तो जो आगे जो sentence करेंगे तो वो बनेगा let a lie not be told ठीके guys I hope आपको समझ में आया होगा एक और देख लेजिए don't play football तो guys देखी कैसे बनेगा let football not be played next देख लीजे never tell a lie never tell a lie तो guys ये कैसे बनेगा let a lie अब guys इसमें देखी आँगे कौन है never है तो never आजाएगा never be told एक और देख लीजिए always speak the truth तो guys ये कैसे बनेगा सबसे पहले let the truth आँगे कौन है always तो always आजाएगा let the truth always be spoken guys अब बर्व की first form बाला देख लेते हैं open the door open the door guys ये बनेगा let's say let the door guys इसमें आँगे कुछ भी नहीं है only verb की first form है तो इसमें कुछ भी नहीं आएगा only be आजाएगा फिर आजाएगा opened बर्व की third form चलिए please बाला देख लेते हैं please help me guys ये थोड़ा अलग है इसमें let नहीं लगाएंगे इसमें लगेगा you are requested to you are requested to guys इसमें please को हटा देना है और जो remaining sentence बचा हुआ है help me वो जैसा का जैसा आजाएगा guys यहाँ पर याद रखना कि यहाँ पर कोई change नहीं होगा ना ही इसकी बर्व की third form लगाएंगी जैसा है वैसा ही रहेगा एक और देख लिजे please take pity on me guys यह वाला वाला भी you are requested to take pity on me अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए thanks for watching प्रेस कर देखने से की अब्रेस बर्वाएंगी जैसा है